हेल्थ इंश्योरेंस का सबसे बड़ा सच, Optima secure they benefits so much.
HDFC Ergo Optima Secure Sabse Bada Performer और मैच है चेन्नई बनाम मुंबई इंडियंस। सबसे बड़ा परफॉर्मर थे Ruturaj Gaikwad, 88 not out in 58 deliveries, 152 का उनका स्ट्राइक रेट था। हमारे साथ चर्चा करने के लिए जुड़े हैं संजय मांजरेकर। संजय, जसप्रीत बुमराह के खिलाफ वो तीन शॉट मेरे को याद आते हैं, एक स्कूप वाला छक्का, स्लोअर बॉल पे छक्का, एक चिप किया कवर में। इतनी अथॉरिटी के साथ देखा है किसी और बल्लेबाज को बुमराह को ऐसे खेलते हुए?
अंबाती रायडू को देखा है ऐसे बुमराह को खेलते हुए, लेकिन बहुत कम बल्लेबाज ऐसे शॉट्स बुमराह के खिलाफ खेलते हैं। और ऐसे भी नहीं था कि गेंद खराब थी, जो उन्होंने स्वीप मार के लास्ट में जो छक्का मारा वो भी यॉर्कर एक अच्छी दिशा में जा रही थी, अगर पिच होती तो परफेक्ट यॉर्कर होती, लेकिन उसके पहले ही उन्होंने मारा। फिर एक स्लोअर बॉल पे कवर्स के ऊपर उन्होंने छक्का मारा। तो इनको मैंने श्रीलंका में देखा था और मेरा ऐसा असेसमेंट ये हो गया कि बहुत ही कॉपी बुक पुराने जमाने के जैसे बल्लेबाज होते वैसे थे और स्पिनर्स के खिलाफ बहुत अच्छा लगे, लेकिन फास्ट बॉलर्स के खिलाफ मुझे लग रहा था कि अभी भी थोड़े अन, क्या कि थोड़ा वर्क करना पड़ेगा उनको अपनी बल्लेबाजी के ऊपर, शॉर्ट बॉल फास्ट बॉल के खिलाफ। लेकिन आज जो उन्होंने पेस के खिलाफ भी अपनी बल्लेबाजी दिखाई वो उतनी ही प्रभावित थी जितने स्पिन के खिलाफ। तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही आज उनके लिए ऐसी पारी थी जहां पर उनको इतना हौसला मिलना चाहिए कि इसके बाद पूरा बिलीफ आना चाहिए कि मैं एक आईपीएल स्टार बन सकता हूँ, क्योंकि बहुत ही हाई क्वालिटी एक इनिंग्स थी उनकी।
एक चीज उनकी बैटिंग में नजर आई, जब शुरू में आए कुछ परेशानी में थे, जैसे कि सारे हमने देखा चेन्नई के बल्लेबाज, लेकिन वहां पर उन्होंने अपनी विकेट गंवाई नहीं। कुछ ऐसी चीज जो हमने कुछ बड़े-बड़े बल्लेबाजों देखी, सुरेश रैना याद आते हैं, एम एस धोनी याद आते हैं, इस मैच में रन नहीं आए तो गलत शॉट खेल बैठे ये, लेकिन उस टाइम बैट टाइम में डटे रहे और फिर जब थोड़ा सा बैटिंग इजी हुई फिर रन बनाए। क्या इससे इतने यंग प्लेयर से कुछ सीनियर प्लेयर भी सीख सकते हैं?
देखिए, ये इनकी गेम है जो उन वो खेले पहले छह सात ओवर में, ये हाँ। इनकी गेम है, ये इनकी नेचुरल स्टाइल है। और जो टी ट्वेंटी बैटिंग जो बाद में आप देखते हैं वो उन्होंने डेवलप की है। तो उस पिच के ऊपर जब विकेट गिरे तो उनको थोड़ा सा वो सूट कर दिया, क्योंकि एक फाउंडेशन ले करना था, उनकी टेक्निक बहुत ही अच्छी है। तो ये एक स्वाभाविक उनका अप्रोच था और वही सीएसके को चाहिए था। लेकिन ये युवा खिलाड़ी अपने प्राइम में है और सुरेश रैना और महेंद्र सिंह धोनी जो हम देख रहे हैं वो हाँ। बिल्कुल अपने अंत में, उनका ये करियर के अंत में उनकी परफॉर्मेंस हम देख रहे हैं। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो प्रेशर उनके शॉट सिलेक्शन में भी आया होगा, जिस तरह से सुरेश रैना आउट हुए या महेंद्र सिंह धोनी या अंबाती रायडू भी।
हाँ।
तो ये थोड़ा सा वो फर्क है कि एक युवा खिलाड़ी जो अपने प्राइम में और बाकी जो वेटरन्स है कोशिश कर रहे हैं कि वही उसी तरह का परफॉर्मेंस देते रहे।
हाँ। जाते जाते आपसे जानना चाहेंगे, और वो सिर्फ Ruturaj Gaikwad से जुड़ा नहीं, लेकिन मैच के नजरिए से अगर आप देखें, दोनों टीमों की तरफ से देखें, सबसे बड़ा सच ऑफ the match क्या है? One key take away of this match आपके लिए क्या था?
की टेक अवे मेरे लिए ये था कि मुंबई इंडियंस का एक अप्रोच है कि कोई भी लक्ष्य हो, 120 हो, 140 हो या पहले बल्लेबाजी करे, वो अटैकिंग गेम ही खेलते हैं जाके, जैसे क्विंटन डिकॉक ने शुरुआत की, लेकिन अटैकिंग गेम के साथ रिस्क भी आती है और आज हमने देखा कि जब आपका दिन नहीं होता तो किस तरह से कोलैप्स हो सकता है।
हाँ।
तो ये एक देखना चाहिए। तो जो भी अटैकिंग प्लेयर है उसको हमेशा टॉप फॉर्म में रहना चाहिए, क्योंकि ज्यादा अगर आप रिस्क ले और शॉट्स गलत खेले तो फिर टीम टीम को ज्यादा नुकसान हो सकता है। तो ये एक मेरे लिए टेक अवे था।
संजय, बहुत बहुत शुक्रिया हमें को समय देने के लिए और इस चर्चा के लिए। आप देख रहे थे HDFC Ergo Optima Secure सबसे बड़ा परफॉर्मर।
हेल्थ इंश्योरेंस का सबसे बड़ा सच, ऑप्टिमा सिक्योर दे बेनिफिट्स सो मच।